Hello everyone, welcome to another lecture of financial accounting and today our topic is accounting cycle. Accounting cycle क्या होता है आज हम उसके बारे में बेसिकली स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं accounting cycle. The accounting cycle is the process of recording and processing all the financial transaction of the company. Accounting cycle basically एक अमल का नाम है जिसमें हम रिकॉर्ड करते हैं और प्रोसेस करते हैं financial transaction of the company, company की मालियाती लेन देन को। From when the transaction occur, कहाँ से, जहाँ से ट्रांजैक्शन अकर होती है, लेन देन शुरू होता है, to its representation of the financial statement, और कहाँ तक लेके जाते हैं, उसकी रिप्रेजेंटेशन लेके जाते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट तक, मालियाती गोशवारों तक। अब ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स क्या होती हैं हम आगे जाके आपको बताएंगे। टू द क्लोजिंग अकाउंट और अकाउंट के क्लोज होने तक। मीन्स के accounting cycle कहाँ से स्टार्ट होता है, जब किसी भी कंपनी का लेन देन का प्रोसेस स्टार्ट होता है वहाँ से लेके हम उसको लेके जाते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स तक और क्लोजिंग अकाउंट तक और अकाउंट को क्लोज करने तक। One of the main duties of book keeper is to keep track of all accounting cycle from start to finish. जो एक इंपॉर्टेंट ड्यूटी है बुक कीपर की, बुक कीपर को उर्दू में कहते हैं कारोबारी हिसाब लिखने वाला, कि is to keep track of all accounting cycle from start to finish, कि वो कीप ट्रैक रखे पूरे accounting cycle का शुरुआत से लेके एंड तक। अब ये accounting cycle स्टार्ट कैसे होता है और फिनिश कैसे होता है, हम उस तमाम प्रोसेस के बारे में और डिफरेंट स्टेजेस के बारे में आगे डिस्कस करते हैं। The cycle repeat itself every fiscal year as long as company remain in business. ये जो accounting cycle है ये हर माली साल को शुरू शुरू हो जाता है जब तक कंपनी जो है वो कारोबार के अंदर रहेगी। ठीक है, आगे हम चलते हैं। ये हमारे पास एक accounting cycle की डायग्राम है पड़ी, जो कि दिखा रहे हैं कि किस तरह स्टार्ट हो रही है और किस तरह इख्तिताम पर पहुंच रही है। कि सबसे पहले हम देख सकते हैं कि यहाँ पे ट्रांजैक्शंस हो रही हैं, लेन देन हो रही हैं। ठीक है, कुछ परचेज़ है, कुछ चीज़ ख़रीद रहे हैं, एक्विजिशन है, किसी चीज़ का हसूल हो रहा है, एक्सपेंस है, ख़र्चे हैं, पेमेंट है, अदायगी है, बोरिंग है, उधार है, सेल क्लोजिंग है, रेवेन्यू रिसीट मुनाफा हासिल किया जा रहा है, बैड डेब्ट राइट ऑफ है कि हम अपने उधारों को उतार रहे हैं, डिविडेंड डिक्लेयर और लोगों को डिविडेंड उनकी इनकम दे रहे हैं। ये ट्रांजैक्शन है। ट्रांजैक्शन के बाद हमारे पास जर्नल आ जाते हैं, जर्नल के बाद हमारे पास लेजर आ जाते हैं और लेजर के बाद हमारे पास ट्रायल Balance आ जाते हैं। ये क्या होते हैं हम आगे जाके स्टडी करेंगे। जर्नल को वैसे हिसाबदारी कहते हैं रोज़ाना की, लेजर कहते हैं खाते को और ट्रायल Balance कहते हैं तवाज़न करने को।
ठीक है। जब यहाँ तक हम पहुँचते हैं तो हम क्या करते हैं, फिर टेम्परेरी एडजस्टमेंट अकाउंट, अगर कोई खाते में एंट्री करने में, अ, कोई मसला पड़ गया है तो हम एडजस्टमेंट करते हैं उनकी, जिसको Adjustment Entries कहा जाता है कि कुछ एडजस्टमेंट हमने दर्जें की हैं, फिर करेक्शन की जाती है, फिर पोस्टिंग की जाती है, दोबारा से ट्रायल Balance बनाया जाता है। ऊपर आप देख रहे हैं total debit is equal to total credit. Debit वो चीज़ें होती हैं जो कंपनी वसूल करती है और क्रेडिट वो चीज़ें होती हैं जो कि कंपनी सेक्रीफाइस करती है कि कितना हमने हासिल किया और कितना हमने क्रेडिट में वापस दिया, क्या वो बराबर है कि नहीं, तवाज़ुन है कि नहीं, ये भी देखा जाता है। इन केस अगर मिसमैच हो गया है तो हमें टेम्परेरी एडजस्टमेंट करनी पड़ती है, जो कि हमने यहाँ पे बात की कि टेम्परेरी एडजस्टमेंट करनी पड़ती है, करेक्शन करनी पड़ती है, फिर से पोस्टिंग करनी पड़ती है। हम आगे जाके एक एक स्टेप के बारे में स्टडी करते हैं और एंड में हमारे पास, अ, स्टेटमेंट्स आ जाती हैं कि चेंज इन फाइनेंशियल पोजीशन, क्योंकि फाइनेंशियल पोजीशन कंपनी की चेंज हुई है कि नहीं, रिटेन अर्निंग कितना उसने पैसा अपने पास रिटेन, अ, अ, अलग करके रखा हुआ है, इनकम स्टेटमेंट उसकी सालाना इनकम कितनी है, Balance Sheet के उसके पास कितना असासे हैं जो उसके अपने हैं या उसके, अ, उधार पे हैं। तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जितनी भी रिपोर्टिंग है इसके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे आगे जाके। तो accounting cycle बेसिकली क्या है कि वो ट्रांजैक्शन से स्टार्ट होता है और फाइनेंशियल स्टेटमेंट की रिकॉर्डिंग तक आके, रिपोर्टिंग तक आके ख़त्म हो जाता है। आगे हम इसके steps देखते हैं वन बाय वन ताकि हमें क्लियर हो जाए कि ये कॉन्सेप्ट है क्या। तो steps in accounting cycle के कौन-कौन से कदम है accounting cycle के अंदर हम उन देखेंगे। सबसे पहले है ट्रांजैक्शन। जैसे कि हमने डायग्राम में बात की कि सबसे पहले हमारे पास आ जाएगा ट्रांजैक्शन। तो हम देखते हैं सबसे पहले हमारे पास है ट्रांजैक्शन। ट्रांजैक्शन को उर्दू में कहते हैं लेन देन। Transaction, financial transaction start the process, मालियाती लेन देन है जो कि accounting cycle के प्रोसेस को स्टार्ट करता है। If there were no financial transaction there would be nothing to keep track of. अगर कोई मालियाती ट्रांजैक्शन नहीं होगी तो किसी चीज़ पे हमें नज़र ही नहीं रखनी पड़ेगी, किसी की ट्रैक पे हमें नज़र ही नहीं रखनी पड़ेगी। ट्रांजैक्शन में इंक्लूड अ डेप्ट पे ऑफ। ट्रांजैक्शन में लेन देन में ये भी हो सकता है कि हम कर्ज की अदायगी कर रहे हैं। एंड परचेज और एक्विजिशन ऑफ एसेट, कोई, अ, असासे हैं वो ख़रीद रहे हैं या हसूल कर रहे हैं। सेल्स रेवेन्यू, मुनाफा कमा रहे हैं। और एनी एक्सपेंसेस अकर्ड, या कोई हमारे अखराजात हो रहे हैं, खर्चे हो रहे हैं, उनकी लेन देन हो सकती है। तो ये ट्रांजैक्शंस हैं जो हम शुरू शुरू में पहला स्टेप है accounting cycle का कि हम लेन देन देखते हैं कि क्या हो रहा है। नेक्स्ट हमारे पास जो स्टेप है वो है जर्नल एंट्रीज। अगर आप डायग्राम की तरफ जाएं तो ट्रांजैक्शन के बाद हमारे पास जर्नल एंट्रीज आ जाती हैं कि जर्नल एंट्रीज होती क्या है, रोज़ाना का हिसाब किताब की दर्जबंदी करना, ठीक है, कि रोज़ाना में क्या ख़रीद रहे हैं, क्या बेच रहे हैं, क्या ले रहे हैं, क्या दे रहे हैं, उसके हिसाब किताबी करना। ये हम क्वेश्चंस करेंगे तो हमें पता चलेगा कि क्या क्या लोग ख़रीदते हैं और क्या क्या बेचते हैं, उनको पता चलता है। कोई फर्नीचर ख़रीद रहा है, फिर उसके पैसे अदा कर रहा है, फिर अब कोई मशीनरी ख़रीद रहा है, उसके पैसे अदा कर रहा है, कोई सर्विस दे रहा है उसके पैसे ले रहा है, तो मीन्स क्या आ रहा है क्या जा रहा है, रोज़ाना का हिसाब किताब जर्नल एंट्रीज में आ जाता है। Journal entries with the transaction set in place, the next step is to record these entry in the company journal in chronological order. The debit and credit must always the balance. अब जर्नल एंट्री रोजाना का हिसाब किताब होता है। With the transaction set in place, जैसे ही लेन देन स्टार्ट होता है, the next step is to record this entry. जो अगला कदम है वो इन एंट्रीज का, इन दर्जबंदियों का लिखना होता है, रिकॉर्ड करना होता है in the company journal, company के हिसाब किताब के अंदर, इन क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर, तारीखी ऑर्डर के अंदर, कि अगस्त में अगर सपोज कर लें कि ट्रांजैक्शन कर रहे हैं अगस्त की पहली को, तो पहली लिख के हम बताएंगे कि फर्नीचर लिया और पाँच हज़ार दे दिए, पाँच हज़ार का फर्नीचर आया, पाँच हज़ार का फर्नीचर दे दिया। फिर अगस्त की पाँच तारीख को सपोज कर लें कि इक्विपमेंट खरीदी दो हज़ार की, दो हज़ार के कैश हमने दे दिए। इस हिसाब से तारीख लिख के हिसाब किताब लिखेंगे। The debit and credit must always balance. Debit और क्रेडिट जो है वो ऑलवेज Balance होना चाहिए। अब डेबिट और क्रेडिट क्या मैं अभी आपको जाके नीचे बताता हूँ, वो लिखा हुआ है। The journal is often defined as book of original entry. Journal को अक्सर डिफाइन किया जाता है बुक ऑफ ओरिजिनल एंट्री के जो ओरिजिनल एंट्रीज हैं वो सबसे पहले जर्नल के अंदर लिखी जाती हैं कि रोज़ाना का हिसाब किताब होता है, ये ओरिजिनल होता है, बाद को इस बाद में जाके इसको दूसरे खातों में लिखा जा रहा होता है। अब डेबिट्स क्या होता है? All the benefit which we और कंपनी रिसीव्ड आर डेबिट. जो भी बेनिफिट हम हासिल कर रहे होते हैं वो डेबिट होते हैं। सपोज कर लें कि मैं फर्नीचर खरीद रहा हूं, तो जो फर्नीचर कंपनी के पास आएगा वो डेबिट की साइड पे आएगा और जो कैश होगा वो दूसरी तरफ चला जाएगा, उसको क्रेडिट की साइड कहते हैं। Debits are recorded on the left side of the recording. जब हम जर्नल बनाएंगे तो जो भी डेबिट होगा, मीन्स के जो भी बेनिफिट हम ले रहे होंगे उसको लेफ्ट साइड पे लिखेंगे और क्रेडिट जो होगा वो राइट साइड पे लिखा जाएगा। क्रेडिट क्या होता है? Credit are all things which we sacrifice for the benefit are credit. जो भी हम बेनिफिट हासिल कर रहे हैं लेकिन उनके लिए कुछ सेक्रीफाइस करना पड़ता है वो क्रेडिट कहलाते हैं। Credit are recorded on the right side of recording. जब भी जर्नल की रिकॉर्डिंग की जाएगी क्रेडिट राइट साइड पे लिखा जाएगा। सपोज कर लें जैसे मैंने बात की कि फर्नीचर खरीदा है तो हम खाता बनाते हुए फर्नीचर जो है डेबिट लिखेंगे लेफ्ट साइड के ऊपर, नीचे फर्नीचर पाँच हज़ार, फिर राइट साइड पे क्रेडिट लिखेंगे कि कैश गया है पाँच हज़ार का, ठीक है। तो ये दोनों बराबर होने चाहिए, इनमें मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। ये जो ऊपर बात लिखी हुई है debit and credit must always balance, कि इन दोनों का Balance होना बहुत ज़रूरी है। तो हमें पता चल गया कि डेबिट क्या है और क्रेडिट क्या है। तो जर्नल एंट्रीज का जो यहाँ तक जो काम है वो ख़त्म हो जाता है। उसके बाद हमारे पास आता है posting to the general ledger.
जनरल लेजर को भी बेसिकली कारोबारी हिसाब किताब रखने की किताब कहा जाता है, ठीक है। Posting to the general ledger, the journal entries are then posted to the general ledger where a summary of all transaction of two individual accounts can be seen. जितनी भी एंट्रीज होती हैं जनरल जर्नल से, उनको उठा के फिर जनरल लेजर में डाल दिया जाता है, जहाँ पे समरी होती है तमाम ट्रांजैक्शन की जो अलग-अलग करके बनाई जाती है। जैसे कि मैं आपको मिसाल देता हूँ कि अगस्त की पहली तारीख को अमार ने एक फर्नीचर ख़रीदा है, ठीक है, उसका कैश दे दिया है। अब फिर अगस्त की चार तारीख को उसने इक्विपमेंट ख़रीदे हैं और कैश दे दिया है। फिर उसने अगस्त की दस तारीख को और फर्नीचर ख़रीदा है और कैश दे दिया है। अब फर्नीचर दो दफ़ा आ गया, इक्विपमेंट एक दफ़ा आ गया, कैश तीन दफ़ा आ गया। तो हम इन सब की इक्विपमेंट की, फर्नीचर की और कैश का अलग से खाता बनाते हैं, इंडिविजुअल अकाउंट बनाते हैं इनका कि कितना पैसा गया, कितने फर्नीचर आया, कितना इक्विपमेंट आया या कितना इक्विपमेंट गया। तो हम इन सब का खाता बना लेते हैं अलग-अलग से। इन अलग-अलग खातों को हम कहते हैं जनरल लेजर। ये जब हम बनाएंगे तो हम इसको, अ, फिर, अ, प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन भी कर पाएंगे और समझ पाएंगे कि कैसा होता है। तो हम इसमें बेसिकली हर जो एक क्या कहते हैं अकाउंट होता है, जैसे कि फर्नीचर का अकाउंट है, इक्विपमेंट का अकाउंट है, कैश का अकाउंट है, उसको हम अलग-अलग से बना लेंगे। तो इसको हम कहते हैं जनरल लेजर। जनरल लेजर के बाद हमारे पास क्या होता है, accounting cycle का जो चौथा स्टेप है, यहाँ पे बाय मिस्टेकली फोर्थ स्टेप जो है वो गायब हुआ पड़ा है, इसको हम लिख लेंगे, वो होता है ट्रायल Balance. ट्रायल Balance कहते हैं आजमाइशी तवाज़ुन करना। Trial balance at the end of accounting period, जब accounting पीरियड का एंड हो रहा होता है, which may be quarterly, monthly और yearly depending on the company. Company कब अपना accounting cycle जो है हिसाब किताब का पीरियड है वो ख़त्म कर रही है, चाहे वो क्वार्टरली कर रही है या वो मंथली कर रही है या फिर वो ईयरली कर रही है, वो कंपनी पर डिपेंड करता है। A total balance is calculated for the account. जितना भी Balance है वो चेक किया जाता है कि कितने हमने सेक्रीफाइस किया और कितना हमने बेनिफिट लिया, कि वो दोनों बराबर है कि नहीं है। The balance of all the ledgers are compiled into debit credit account column total that are equal. तो फिर हम तमाम जो लेजर का अकाउंट होता है उसको ट्रायल Balance में लेके जाते हैं और देखते हैं कि हमारे डेबिट की साइड और क्रेडिट की साइड जब तमाम की जमा कर ली है खातों की अलग-अलग, कि वो बराबर हो रही है कि नहीं। कि जब हम बनाएंगे आपको और क्लियर हो जाएगा। इसमें बेसिकली हम एंड में तवाज़ुन करते हैं कि हमारे डेबिट्स और क्रेडिट तमाम Transactions के जो अब तक आए हैं वो बराबर हैं कि नहीं। अगर ये ठीक होता है तो इस मीन के हमारा जो ये प्रोसेस है वो ठीक हो रहा होता है। जब हम इसका प्रैक्टिकल करेंगे तो इंशाल्लाह आपको और बेहतर तरीके से समझ आएगा। नेक्स्ट हमारे पास जो स्टेप है वो है वर्कशीट। वर्कशीट को उर्दू में कहते हैं आम सा एक कागज़ का टुकड़ा जो होता है। अब वर्कशीट होता क्या है, when debits and credits on the trial balance don't match, जब डेबिट्स की साइड और क्रेडिट की साइड ट्रायल बैलेंस के अंदर मैच ना करे, the book keeper must look for error and make corrective adjustment that are track on the worksheet. तो बुक कीपर जो होता है, हिसाब किताब रखने वाला होता है, वो एरर ढूंढता है कि मिस्टेक कहाँ हुई है, फिर करेक्टिव एडजस्टमेंट करता है और फिर data track on the worksheet, फिर उनको वर्कशीट पे ट्रैक जिनको उसको किया होता है उसको एडजस्टमेंट करता है। ठीक है कि अगर कोई एरर आ गया है तो वर्कशीट पे उस पर काम कर रहा होता है। उसके बाद आता है adjusting entries. At the end of company accounting period, adjusting entries must be posted to the account for the accrual and deferral. Adjustment entry means अगर कोई एरर आ गया था, कोई एडजस्टमेंट हमें करनी पड़ गई, तो उन एंट्रीज का इंदराज करना, मीन्स कि जो एडजस्टमेंट किया उनका इंदराज किया जाता है। ठीक है, adjusting entry must be posted to the account. जो जितनी भी एडजस्टमेंट एंट्रीज हैं कि कोई मिस्टेक हो गई थी, हमने उसको एडजस्ट किया है, अब उनको अकाउंट्स के अंदर लिखना है, चाहे वो एक्यूरल जमा हो रहे हैं या डेफरल या माइनस हो रहे हैं, उनकी हमें एडजस्टमेंट करनी पड़ती है। कि जब हम अकाउंट बना रहे हैं और खाते में कोई गड़बड़ आ रही है तो उनकी एडजस्टमेंट करनी पड़ती है, जिसको एडजस्टिंग एंट्रीज कहा जाता है। जब ये भी हो जाता है, नेक्स्ट स्टेप हमारे पास आता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को उर्दू में कहते हैं मालियाती गोशवारे। ठीक है कि इसके बाद हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाते हैं। जैसे कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट बहुत तरह की है, हम आगे जाके ये बनाना भी सीखेंगे। जैसे कि Balance Sheet है, इनकम स्टेटमेंट है, कैश फ्लो स्टेटमेंट है, can be prepare using the correct balances. जब तमाम बैलेंसेज आ जाते हैं तो हम ये स्टेटमेंट्स बनाते हैं। Balance Sheet क्या होती है? ये कंपनी का बैलेंस दिखाती है कि कितना बैलेंस उसका अपना है और कितना बैलेंस उसका उधार का है। इनकम स्टेटमेंट कहते हैं इनकम आमदनी का गोशवारे कि कंपनी कितना कमा रही है, उसके उसने कितनी सेल्स की, उसमें से तमाम अखराजात को, एक्सपेंसेस को माइनस कर दिया, टैक्स को माइनस कर दिया और एंड में कितनी इनकम बच गई। तो ये इनकम स्टेटमेंट हमें बताती है कि एक कंपनी मंथ में या क्वार्टर में या एक साल के अंदर कितना कमा रही है। एंड कैश फ्लो स्टेटमेंट हमें बताती है कि कंपनी में कितना पैसा आ रहा है, जा रहा है। ये तमाम हम बनाते हैं अपने सातवें स्टेप के अंदर। फाइनली हमारे पास जो स्टेप है वो होता है क्लोज्ड का। Closing, the revenue and expense account are close. जितना भी मुनाफे का और खर्चे का अकाउंट होता है उसको क्लोज कर दिया जाता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के बाद। एंड जीरो आउट, उनको जीरो कर दिया जाता है for the next accounting cycle, ताकि accounting cycle अगला आप स्टार्ट कर सकेंगे। कि महीने तक हमने हिसाब किताब कर लिया, बस इसको अलग कर देंगे, क्लोज, अब अगले से शुरू करेंगे। ठीक है, this is because revenue and expense account are income statement accounts, क्योंकि ये जो मुनाफा और ख़र्चे का जो अकाउंट है ये इनकम स्टेटमेंट का अकाउंट है कि किसी भी कंपनी ने कितनी आमदनी की, कितना उसने बेचा, मुनाफा कमाया, कितना उसका खर्चा हुआ, जो बच जाता है वो इनकम स्टेटमेंट में आता है। तो हर कंपनी महीने का या सालान साल का अपना आमदनी कैलकुलेट करती है, उसको बंद कर देती है, फिर अगले साल से दोबारा स्टार्ट करती है, कितना मुनाफा हुआ, इतना नुकसान हुआ, एक साल के बाद दोबारा उसको शुरू करती है, बंद करती है तो शुरू कर देती है।
Which show performance of the specific period. अब ये दिखा क्या रहा होता है कि कंपनी की कारकर्दगी कितनी थी उस पीरियड के दौरान, कि कितनी आमदनी कमाई, क्या वो अच्छी कमाई थी या बुरी कमा रही थी। अगर आप नोकिया की इनकम स्टेटमेंट देखेंगे तो वो माइनस में है कि वो अच्छा नहीं कमा रही, लेकिन अगर आप इंटेल की देखेंगे, एप्पल की देखेंगे तो वो मुनाफे में जा रही है, उनकी पॉजिटिव होगी, ठीक है। Balance sheet accounts are not close, balance sheet के अकाउंट को क्लोज नहीं किया जाता because they show company financial position, because ये कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन दिखा रहे हैं कि कितना पैसा कंपनी के पास अपना है और कितना उसका उधार का है at a certain point in time, उसी वक्त कि कितना पैसा उनका अपना होता है कितना नहीं होता। मीन कि कितने असासे जो हैं वो कंपनी के अपने हैं और कितने असासे जो हैं कंपनी के अपने नहीं हैं। उन असासों में क्या क्या है, कैश है, बिल्डिंग है, क्या क्या चीज़ें हैं जो उनकी अपनी है और क्या क्या चीज़ें हैं जो उनकी अपनी नहीं है। Balance शीट बिल्कुल accounting इक्वेशन की तरह होती है, ठीक है। तो यहाँ क्लोज होने के बाद हमारा जो accounting cycle है वो दी एंड में पहुँच जाता है। हम एक दफ़ा दोबारा रिवीजन की तरफ जाते हैं कि accounting cycle बेसिकली एक रिकॉर्डिंग और प्रोसेस है फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन का, जिसमें सबसे पहले हम ट्रांजैक्शन देखते हैं कि क्या लेन देन हुआ, फिर ट्रांजैक्शन के बाद हम उनको जर्नल में डालते हैं, रोज़ाना का हिसाब किताब जो होता है, फिर हम उसमें देखते हैं कि डेबिट्स क्या हैं, क्रेडिट्स क्या हैं। जर्नल से सारा खाता जो है हम लेके जनरल लेजर में आ जाते हैं कि हर अकाउंट का अलग खाता बनाते हैं, कैश का अलग, इक्विपमेंट का अलग, फर्नीचर का अलग, जैसे मैंने आपको मिसाल दी। उसके बाद हम ट्रायल Balance बनाते हैं। ट्रायल Balance के बाद हम वर्कशीट देखते हैं कि कोई मिस्टेक तो नहीं हो गई थी, कोई इशू तो नहीं आ गया था, कोई एरर तो नहीं आ गया था। उसके बाद अगर एरर आ गया था तो फिर हम एडजस्टिंग एंट्रीज करते हैं, उन एरर को ठीक करते हैं और एडजस्ट करते हैं अपने Balance को। उसके बाद हम मालियाती गोशवारे बनाते हैं जिसमें इनकम स्टेटमेंट, Balance Sheet, हम इन सबको अलग-अलग से देखेंगे जो हमें और क्लियर हो जाएगा, और एंड में अपने अकाउंट को क्लोज कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा accounting cycle जो है कंप्लीट होता है और यहाँ पे जो हमारा आज का लेक्चर है वो कंप्लीट होता है। I hope कि आपको समझ आ गया होगा। इसके जो बेसिकली स्लाइड्स हैं वो मैं नीचे पोस्ट कर दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और कोई भी इशू हो तो आप comment में पूछ सकते हैं। तो हम यहीं पर अपना लेक्चर ख़त्म करेंगे। अल्लाह हाफिज़।